जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं Anand Chauhan एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel teaching with anand chauhan में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, आप लोगों के लिए ब्रह्मास्त्र बैच को स्टार्ट किया गया है और ब्रह्मास्त्र बैच में दोस्तों आपको स्टैटिक जीके का दोस्तों कंप्लीट सॉल्यूशन करवाया जा रहा है। और स्टैटिक जीके में आप लोगों की दोस्तों अब तक दस प्लस दस प्लस क्लासें हो चुकी हैं और अभी तक जिन दोस्तों ने उन क्लासों को नहीं देखा है तो एक बार सभी प्यारे दोस्त प्लेलिस्ट में जाकर उन क्लासों को ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों उन क्लासों के नोट्स भी आप लोगों को इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बताए गए हैं, उनके नोट्स भी बनाइएगा। तो दोस्तों जैसा कि हमने कल की क्लास में पढ़ा था, पिछली वीडियो में आप लोगों को पढ़ाया था केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं के बारे में, जिसमें से दोस्तों हमने पार्ट वन को बेहद शानदार तरीके से कंप्लीट किया है और आज हम दोस्तों कवर करेंगे पार्ट टू। और पार्ट टू में ही दोस्तों आपकी केंद्र सरकार की जितनी भी इम्पोर्टेंट योजनाएं हैं वो सभी दोस्तों आपकी समाप्त हो जाएंगी। तो आज की इस क्लास में दोस्तों ये चैप्टर जो आपका केंद्र सरकार की प्रमुख योजना है ये दोस्तों फिनिश हो जाएगा और नेक्स्ट चैप्टर में हम अगली वीडियो में प्रवेश करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज की दोस्तों केंद्र सरकार की प्रमुख योजना का हमारा लास्ट पार्ट रहेगा। पार्ट टू में आपकी सभी योजनाएं दोस्तों कंप्लीट हो जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछली वीडियो में हमने जितनी भी दोस्तों सरकारी योजनाएं थी, जितनी भी दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम थी, वो सभी दोस्तों हमने बेहद शानदार तरीके से पढ़ी होंगी। और आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने उनके नोट्स भी बनाए होंगे और आप लोगों ने दोस्तों उनका रिवीजन भी किया होगा। ऐसी मैं दोस्तों आप लोगों से आशा करता हूँ। क्लियर? चलिए दूसरी बात आप लोगों से कहना चाहूँगा कि जो भी कैंडिडेट दोस्तों इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हों, जो हमारी इस वीडियो को दोस्तों पहली बार दोस्तों देख रहे हो, तो प्लीज़ दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों जब भी कोई नोटिफिकेशन आए वो आपको दोस्तों सही समय पर मिल सके। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी प्यारे दोस्त आप लोगों से बिल्कुल एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ दोस्तों एक वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक कर देंगे दोस्तों तो आपको एक एक लाइक दोस्तों हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है, जिससे मैं आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट लाता रहता हूं। चलिए दोस्तों बिना बात किए बिना देरी किए अब बात करते हैं अपने मुद्दे पे। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हमने अभी तक जितनी भी योजनाएं कंप्लीट की थी और पिछली क्लास जो स्टॉप की थी वो आपकी नमामि गंगे योजना से स्टॉप की थी और आपसे कहा था कि जब भी दोस्तों आपका इसका पार्ट टू आएगा तो हम इसमें पढ़ेंगे नमामि गंगे योजना के बारे में। तो यहीं से दोस्तों आपकी क्लास स्टार्ट करते हैं। हालांकि दोस्तों हमने पिछली वीडियो में यहाँ तक की सारी चर्चा कर ली थी, जिसमें से दोस्तों हमने आपकी जितनी भी दोस्तों योजनाएं थी उनके बारे में चर्चा की थी। स्टार्टअप इंडिया, उज्ज्वला, इन सभी योजनाओं के बारे में दोस्तों हम चर्चा कर चुके थे। तो आज हम पढ़ेंगे नमामि गंगे योजना के बारे में। तो आज दोस्तों हमारा पार्ट टू में दोस्तों ये जितनी भी गवर्नमेंट योजनाएं वो सभी दोस्तों आपकी कंप्लीट हो जाएंगी। क्लियर? चलिए एक बार सभी प्यारे दोस्त जल्दी से जुड़ जाइएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को बहुत ही कम लोग हैं जो कि दोस्तों इस क्लास में आते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों एक बार आप सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो लोग अभी तक दोस्तों क्लास में नहीं आ पाए ताकि वो भी दोस्तों अपनी क्लास में आ सकें और अपने शानदार नोट्स बना सकें और अपनी तैयारी दोस्तों बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश कर सकें। तो दोस्तों एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग दोस्तों क्लास में जल्दी से आ जाइएगा। चलिए तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि पहला पार्ट दिया गया नमामि गंगे योजना। नमामि गंगे योजना की दोस्तों जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी आपकी 10 जुलाई 2014 को। कब हुई थी दोस्तों याद रखिएगा, आपसे मैंने कल की वीडियो में भी बताया था कि आप लोगों को जितनी भी योजना है वो कब स्टार्ट की गई तो उनकी आपको डेट और ईयर याद रखनी है और उनकी मुख्य थीम क्या है। यदि बात करते हैं कि नमामि गंगे, तो नमामि गंगे यानी कि दोस्तों आपका सीधा सा फंडा है कि गंगा नदी से इसका संबंध है। क्लियर दोस्तों, इतना तो आप सभी को पता ही होगा कि इसका जो संबंध है वो किससे है दोस्तों, गंगा नदी से संबंध है। क्योंकि दोस्तों इस योजना, योजना का नाम क्या है, नमामि गंगे। जब नमामि गंगे नाम है तो इसका संबंध भी सीधा सा है कि गंगा नदी से ही होगा। तो इसकी थीम क्या है, तो दोस्तों इसकी थीम यही है कि गंगा नदी की स्वच्छता, क्योंकि गंगा नदी में हमें कूड़ा नहीं करना है, हमें क्या करना है, उसको स्वच्छ बनाना है, गंगा नदी को स्वच्छ रखना है। तो ये नमामि गंगे योजना इसी के लिए दोस्तों लागू की गई थी कि हमें गंगा नदी को स्वच्छ रखना है, स्वच्छता पर ध्यान देना है। तो जिसकी जो शुरुआत हुई थी ये आपकी 10 जुलाई 2014 को नमामि गंगे योजना की शुरुआत हुई थी। क्लियर दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की बात समझ में आ चुकी होगी। तो अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे, इसकी मंत्रालय की बात करें तो इसका जो मंत्रालय है दोस्तों वो आपका केंद्रीय जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय द्वारा संचालित है। क्लियर दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की सारी बात समझ में आ चुकी होगी। चलिए अगला है आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना। कौन सी दोस्तों, आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना, जिसकी शुरुआत आपकी दोस्तों वर्ष 2017 में हुई थी। वर्ष 2017 में दोस्तों इसकी शुरुआत हुई। इसका दोस्तों जो प्रमुख थीम है वो है ग्रामीण आजीविका मिशन की उप योजना है और इसका मंत्रालय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा संचालित है। क्लियर, तो एक बार देखिए दोस्तों स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा ताकि दोस्तों आपको वीडियो के लास्ट में नोट्स बनाने में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। तो नोट्स बनाने के लिए इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा दोस्तों। आपको बता दें दोस्तों इसमें कुछ ज़्यादा डीपली नहीं पढ़ना है, बस आपको याद रखना है कि कौन सी योजना है, कौन सी स्कीम है आपको और वह स्कीम कब लॉन्च हुई है, कब लॉन्च हुई है, बस आपको उसकी डेट याद रखनी है। क्या याद रखना है दोस्तों, आपको स्कीम याद रखनी है कि कौन सी स्कीम कब लॉन्च, किस डेट को दोस्तों आपकी लॉन्च हुई है और इसकी थीम क्या है, बस इतना ही याद रखना है। आपसे कुछ भी नहीं पूछेगा। थीम भी बहुत ही मुश्किल है जो पूछे, लेकिन आप योजना कब लागू हुई थी ये जरूर हंड्रेड परसेंट पूछता है। हालांकि अब एग्जाम में थीम भी पूछी जाती है। अगला है दोस्तों प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य, जिसकी शुरुआत 25 सितंबर 2017 को हुई थी दोस्तों।
हर घर योजना सौभाग्य, इसकी जो थीम है ये आपकी हर घर को बिजली प्रदान करने के लिए योजना को तैयार किया गया था, जिसको सौभाग्य नाम से जानते हैं, जिसकी दोस्तों योजना की शुरुआत 25 सितंबर 2017 को किया गया था और हर घर बिजली प्रदान करने के लिए इस योजना की प्रमुख थीम अपनाई गई थी। क्लियर। चलिए अगला है राष्ट्रीय पोषण अभियान। दोस्तों राष्ट्रीय पोषण अभियान यानी कि दोस्तों सही पोषण देश रोशन। जब हमें दोस्तों सही मात्रा में पोषण मिलेगा तो देश ऑटोमेटिक रोशन होगा। इसकी शुरुआत 30 नवंबर 2017 को हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? पोषण अभियान की जो शुरुआत है, पोषण अभियान की शुरुआत आपकी 30 नवंबर 2017 को हुई थी। क्लियर। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलती है दोस्तों। और इस पोषण योजना को वर्ष 2022 तक भारत के कुपोषण मुक्त भारत का निर्माण करना है। इसकी मुख्य थीम यदि आपसे पूछा जाए, यदि आपके एग्जाम में या आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि पोषण योजना का मुख्य थीम क्या है, पोषण योजना की मुख्य थीम क्या है, तो दोस्तों पोषण योजना की मुख्य थीम आपकी यही है कि कुपोषण मुक्त भारत। पोषण योजना का संबंध जो है वो आपका कुपोषण मुक्त भारत से है कि भारत को हमें कुपोषण से मुक्त करना है, ये इसकी मुख्य थीम रही है। क्लियर। चलिए अगला है दोस्तों गोवर्धन योजना। कौन सी दोस्तों? गोवर्धन योजना, जिसकी शुरुआत आपकी 1 फरवरी 2018 को की गई और इसकी जो मुख्य थीम है वो है आपकी पशुओं के गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्ट पदार्थों को कंपोस्ट, बायोगैस और बायो सीएनजी में परिवर्तित करना। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम गोबर गैस, गोबर से किसका निर्माण करते हैं दोस्तों? गोबर गैस का। गोबर गैस का निर्माण करते हैं ना। तो पशुओं के दोस्तों जो गोबर है वो खेतों में डालते हैं, उनके ठोस अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, उनको कंपोस्ट, बायोगैस और बायो सीएनजी में दोस्तों हम परिवर्तित करते हैं, सीएनजी गैस बनाते हैं। क्लियर। चलिए तो याद रखिएगा जो आपकी दोस्तों गोवर्धन योजना है इसकी शुरुआत आपकी कहाँ हुई थी? 1 फरवरी 2018 को। बस इतना याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये जितनी भी योजना है, यदि आपने इन सभी योजनाओं की यदि आपने डेट और थीम याद कर ली ना, तो आपके एग्ज़ाम का दोस्तों ये 2 नंबर आपको 100% दे के जाएगा। और यदि आपकी आज जो, जो भी, क्योंकि आज के डेट में दोस्तों आपके एग्ज़ाम में स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स के ही दोस्तों मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे ज़्यादा स्टैटिक जीके करंट अफेयर्स के ही दोस्तों जीके जीएस में क्वेश्चन आते हैं। और यदि आपने जीके जीएस में स्टैटिक जीके को कवर कर लिया ना एक बार, तो समझ लो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी एग्जाम में। तो याद रखिएगा यहाँ से आपको 2 नंबर दिला देगा। जितनी भी योजना है बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लेना, पढ़ लेना, याद रख लेना, तो आपके एग्जाम में दोस्तों ये 2 नंबर 100% मिलेंगे। चलिए अगला है वन धन योजना। वन धन योजना इसकी शुरुआत दोस्तों आपकी 14 अप्रैल 2018 को हुई थी। कब दोस्तों? 14 अप्रैल 2018 को। और इसकी मुख्य थीम थी वन उपज के लिए प्राथमिक प्रसंस्करण और मूल्य संवर्धन की उपलब्धता सुनिश्चित हो सके। तो इसकी ये मुख्य थीम थी वन योजना की, जिसकी शुरुआत 14 अप्रैल 2018 में हुई। अगला है दोस्तों पीएम आशा।
पीएम आशा 12 सितंबर 2018 को इसकी स्थापना हुई, इसकी शुरुआत हुई, जिसमें इसकी मुख्य जो थीम है वो किसानों को उनकी उपज के लिए लाभकारी मूल्य सुनिश्चित कर सके। किसान जो भी दोस्तों फसल उगाए, जो भी उपज हो, उसको दोस्तों लाभकारी यानी लाभ पद पर मूल्य सुनिश्चित कर सके। अगला है दोस्तों आयुष्मान भारत। आयुष्मान भारत विश्व की हेल्थ केयर की सबसे बड़ी योजना का नाम क्या है दोस्तों? आयुष्मान भारत। एग्जामिनर चालाक होता है, आपसे क्वेश्चन किस तरीके से करेगा कि विश्व की हेल्थ केयर की सबसे बड़ी योजना कौन सी है, तो आपका जवाब हो जाएगा आयुष्मान भारत। आयुष्मान भारत। अगला है दोस्तों, इसकी जो शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? 23 सितंबर 2018 को आयुष योजना की शुरुआत हुई थी। कब? 23 सितंबर 2018 को। और सार्वजनिक स्वास्थ्य सुधार और सतत विकास के लक्ष्यों का इसको प्राप्त करना मुख्य थीम रही है। इसका मंत्रालय है आयुष मंत्रालय। क्या है दोस्तों? आयुष मंत्रालय। और इसी मंत्रालय द्वारा आपके आयुष योजना का शुरुआत हुई। अगला है दोस्तों आपका प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना P M K M Y, इसकी शुरुआत 12 सितंबर 2019 को हुई, जिसमें वृद्धावस्था संरक्षण और लघु एवं सीमांत किसानों की सामाजिक सुरक्षा के लिए इस योजना को दोस्तों लॉन्च किया गया। क्लियर दोस्तों? चलिए तो एक बार स्क्रीन देखिए, मैं बार बार आपसे नहीं कहूँगा, एक बार आप लोग जब आपका ये पॉइंट फिनिश हो जाए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिया करो। तो जिन लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए अगला पॉइंट है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि जिसकी शुरुआत 24 फरवरी 2019 को हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? पीएम किसान सम्मान निधि योजना, इसकी शुरुआत 24 फरवरी 2019 को हुई थी और इसकी मुख्य थीम है कि भारत सरकार द्वारा देश में छोटे और सीमांत किसानों को प्रत्यक्षता आय संबंधी सहायता देना और यह कृषि मंत्रालय द्वारा आपका संचालित है। क्लियर दोस्तों? तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सभी पर दोस्त। अगला है प्रधानमंत्री कुसुम योजना। इसकी शुरुआत मार्च 2019 में हुई और किसानों के लिए सोलर पंप और नवीनीकरणीय ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना के लिए इस थीम को लॉन्च किया गया। अगला है दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, तो बात करते हैं कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की शुरुआत कब हुई थी, तो इसकी शुरुआत अप्रैल 2020 में हुई थी। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की शुरुआत अप्रैल 2020 में हुई। कब हुई थी दोस्तों? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की शुरुआत अप्रैल 2020 और इसकी मुख्य थीम रही है सरकार द्वारा गरीबों के लिए शुरू की गई एक अन्न वितरण योजना कि उन्हें दोस्तों अन्न वितरण में यानी खाने के दोस्तों जो अन्न होते हैं वो दोस्तों उनको गरीबों को मिल सके। अगला है दोस्तों जल जीवन मिशन। हर घर जल और जल जीवन मिशन की शुरुआत आपकी 15 अगस्त 2019 को हुई, जिसमें ग्रामीण भारत के सभी घरों में 2024 तक व्यक्तिगत घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से जल पहुंचाना, ये इनकी मुख्य थीम रही है, जो कि 15 अगस्त 2019 को इसकी शुरुआत कर दी गई थी और 2024 तक इनका टारगेट है कि व्यक्तिगत हर घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से उनके द्वार पर जल पहुँचा सके। और यह दोस्तों आपका जल शक्ति मंत्रालय द्वारा संचालित है।
अगला है fit India movement. Fit India movement discover the new you, जिसकी शुरुआत दोस्तों आपकी फिट इंडिया मूवमेंट 29 अगस्त 2019 को हुई और इसे आसान जीवन शैली से लेकर दिन प्रतिदिन के जीवन के शारीरिक रूप से सक्रिय तरीके से व्यवहार में परिवर्तन ला सके। अगला है सुरक्षित मातृत्व आश्वासन, जिसको हम बोलते हैं सुमन योजना। सुरक्षित मातृत्व आश्वासन या सुमन योजना, इसकी शुरुआत आपकी दोस्तों 10 अक्टूबर 2019 को हुई थी और मातृत्व मृत्यु दर एवं शिशु मृत्यु दर में कमी लाने को इस योजना को दोस्तों लॉन्च किया गया। क्लियर दोस्तों? तो एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला है आपका अटल भूजल योजना। अटल भूजल योजना, तो एक बार मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों, यदि आपको यदि आपको लगता है कि वाकई में आप लोगों के लिए, यदि दोस्तों आपको लगता है कि वाकई में ये वीडियो हमारे लिए हेल्पफुल है और आपको लगता है कि वाकई में आप लोगों के लिए दोस्तों दिन रात मेहनत करता हूँ ताकि दोस्तों आपको दोस्तों ये वीडियो है वो आप लोग समझ सकें, देख सकें और अपने नोट्स बना सकें और आगे आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में दोस्तों आप सफल हो सकें, जो आपने सपना देखा है उसे आप साकार कर सकें। तो उसी के हिसाब से आपको खुद लगता है कि मैं आप लोगों के लिए कितनी मेहनत कर रहा हूँ। तो दोस्तों क्या आप लोग एक लाइक नहीं कर सकते हो? तो एक लाइक तो दोस्तों आप लोगों के लिए बनता ही है। तो दोस्तों आपका जो ये परिवार है teaching with anand chauhan, इसमें और लोगों को जोड़िए और इस परिवार को दोस्तों बहुत बड़ा बनाना है हमें। हमें इस परिवार के दोस्तों बहुत ऊंचाइयों तक ले जाना है, बहुत आगे पहुंचाना है और ये सिर्फ दोस्तों आप लोग ही कर सकते हो, सिर्फ आप लोग ही कर सकते हो दोस्तों। तो इस teaching with anand chauhan family को दोस्तों आप ऊपर तक ले जाइए और लोगों को जोड़िए और लोगों को बताइए कि आइए और इस चैनल को दोस्तों एक बार समझिए, इसको वीडियो देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। और ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के ही दोस्तों सहयोग से हो पाएगा। तो मैं आप लोगों को दोस्तों दिल की गहराइयों से दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोग जो हिसाब से हमें प्यार और सपोर्ट दे रहे हो, आप ऐसे ही दोस्तों निरंतर बनाए रहिए, निरंतर अपना प्यार और सपोर्ट देते रहिए दोस्तों। आप लोगों से मैं दिल से सैल्यूट करता हूँ। आप लोग बहुत ही ज़्यादा दोस्तों सपोर्ट करते हो और करते आए हो, तो उसी क्रम में दोस्तों आज मैं यहाँ पर दोस्तों पहुँचा हूँ, जो कि अब तक हमारी यूट्यूब फैमिली दोस्तों टू के प्लस सब्सक्राइबर हो चुके हैं। और जल्द ही दोस्तों आप लोगों का ऐसा ही प्यार और सपोर्ट बना रहा तो हम दोस्तों बहुत ही बड़ी फैमिली पर पहुंचेंगे। अपना जो टारगेट देखा है दोस्तों उसको भी हम कंप्लीट करेंगे। बस आप लोग ऐसे ही अपना सपोर्ट करते रहिए। तो प्लीज़ दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, पहली बार दोस्तों इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहें। चलिए बात करते हैं अपने टॉपिक पे दोस्तों। तो 25 दिसंबर 2019 को दोस्तों आपकी अटल भूजल योजना की शुरुआत हुई। कब हुई थी दोस्तों? 25 दिसंबर 2019 को। इसकी मुख्य थीम थी देश के उन सभी क्षेत्रों में जल संकटग्रस्त क्षेत्रों में भूजल संसाधनों के प्रबंध में सुधार करना। जहां पर दोस्तों संकटग्रस्त है, पानी की व्यवस्था नहीं है, जल की सुविधा नहीं है, तो वहां पर दोस्तों संसाधनों को सुधार किया जा सके। चलिए तो एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सिर्फ आपको दोस्तों याद रखना है कि कौन सी योजना किस सन को लागू की गई। अगला है दोस्तों पीएम स्वामित्व स्वामित्व योजना 2020। इसकी शुरुआत आपकी 24 अप्रैल 2020 में हुई। इसका मुख्य उद्देश्य ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को उनकी ज़मीन का मालिकाना हक देना, क्योंकि दोस्तों जो गांव में के जो लोग हैं उनकी जो ज़मीनें जब्त हैं, उनकी ज़मीनों का दोस्तों मालिकाना देना, उनको ज़मीनों वापस लौटाना, उनको उनकी ज़मीनों का हक देना। तो ये दोस्तों आपका इसकी योजना की पीएम स्वामित्व योजना की मुख्य थीम रही है। अगला है आत्मनिर्भर भारत योजना, यानी दोस्तों हमें दोस्तों आत्मनिर्भर रहना चाहिए, ना कि दोस्तों हमें किसी और पर निर्भर रहना चाहिए। हमें स्वयं पर निर्भर रहना चाहिए, स्वयं आत्मविश्वास जगाना चाहिए। तो आत्मनिर्भर भारत योजना यानी भारत को कैसा बनाना है, आत्मनिर्भर बनाना है। तो आत्मनिर्भर भारत की शुरुआत आपकी 12 मई 2020 को हुई थी। जितने भी गरीब और श्रमिक लोग हैं उन्हें आय के साधन प्राप्त करा सकें। अगला है दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सभी पर तो जिन लोगों ने अभी तक नहीं लिया है। अगला है दोस्तों प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। मत्स्य मीन्स क्या होता है दोस्तों? मछली। तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की दोस्तों शुरुआत कब हुई थी, तो इसके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की शुरुआत 10 सितंबर 2020 को हुई थी और मत्स्य निर्यात 5 वर्षों में दोगुना करना इसकी मुख्य थीम है कि हमें मत्स्य उत्पादन जो है वो 5 वर्षों में दोस्तों दोगुना करना है। अगला है दोस्तों ऑपरेशन ग्रीन योजना। ऑपरेशन ग्रीन योजना इसका जो दोस्तों आपकी जो शुरुआत हुई है वो दो हज़ार अट्ठारह में हुई है और इसकी जो मुख्य थीम रही है वो है खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना। खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना इस योजना की दोस्तों मुख्य थीम है। अगला है दोस्तों आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना जिसकी शुरुआत 12 नवंबर 2020 को हुई, जिसे कोरोना संकट में रोजगार बढ़ाने की दिशा में शुरू हुई थी और इसके तहत नई नौकरियों का सृजन हुआ और रोजगार अवसर बढ़ाना था। तो इस योजना का मुख्य थीम यही थी कि कोरोना जब संकट हुआ था तो दोस्तों बेरोजगारी की लाले पड़ गए थे, तो उसी कारण दोस्तों रोजगार को बढ़ाने की दिशा में शुरू हुई है और उसी के तहत दोस्तों नौकरियों का सृजन करना और रोजगार अवसर बढ़ाना है। तो ये आत्मनिर्भर भारत की मुख्य थीम रही है। अगले पॉइंट को चलते हैं दोस्तों। अगला है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत 9 मई 2015 को हुई थी, जिसमें दोस्तों कमजोर और गरीब वर्ग के लोगों को कम प्रीमियम वाले बीमा योजना की सुविधा देना इसकी मुख्य थीम थी।
अगला पॉइंट है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0, जिसको हम बोलते हैं P M K V Y, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। इसकी शुरुआत 15 जनवरी 2021 को ऐसे लोगों को रोजगार मुहैया कराना है जो कम पढ़े लिखे हैं या बीच में स्कूल छोड़ देते हैं। इससे चर्चा दोस्तों हमने कल की भी क्लास में की थी, पिछली क्लासों को भी आपको इसका पार्ट वन में भी बताया था कि कुछ लोग दोस्तों कम पढ़े लिखे होते हैं जिनको दोस्तों मजबूरी बस मजबूरी दोस्तों कुछ भी करवा सकती है। आपने आपको कल भी बताया था, मजबूरी बस दोस्तों बीच में स्कूल छोड़ दिया हो, पढ़ाई छोड़ दी हो, तो उनके दोस्तों योजनाओं के लिए दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा P M K V Y योजना को लागू किया गया 15 जनवरी 2021 को। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है, यहाँ दोस्तों हम पहुँचते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर, जल शक्ति अभियान कैच the rain. जल शक्ति अभियान कैच द रेन की शुरुआत 22 मार्च 2021 को हुई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था जल संचयन और वर्षा का जल संचय करना, इकट्ठा करना। जल संचयन यानी हमें जल का इकट्ठा करना है, वर्षे के जल को, वर्षा के जल को संचय करना। युवा पीएम योजना, पीएम युवा योजना, इसकी शुरुआत 29 मई 2021 को हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? 29 मई 2021 को। उन सभी नवोदित लेखकों को बढ़ावा देना, देश की स्वतंत्रता के लिए किए गए बलिदानों का वर्णन किया। तो ये दोस्तों इसकी मुख्य थीम थी। अगला है सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान। सुरक्षित हम और सुरक्षित तुम अभियान की शुरुआत 8 जून 2021 को कोविड में प्रभावित व्यक्ति के विकास में समग्र सुधार करना, तो ये उस टाइम दोस्तों इस योजना को लॉन्च किया गया था। अगला है कि जान है तो जहान है अभियान की योजना की शुरुआत। तो सीधी सी बात है भैया, जब तक जान है तब तक जहान है। ये दोस्तों आपका 21 जून 2021, कब? 21 जून 2021 को ही दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? 21 जून 2021 को दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी। और इसकी जो मुख्य थीम है वो है दोस्तों कोविड टीकाकरण को बढ़ावा देना, कि ताकि सभी लोग कोविड का टीका लगवा सकें। अगला है निपुण भारत कार्यक्रम। निपुण भारत कार्यक्रम, इसकी शुरुआत 5 जुलाई 2021 को हुई। इसकी आधारभूत संरचना एवं संख्यात्मक के ज्ञान को छात्रों को एकत्रित करके उनके अंतर्गत विकसित करना, उनके ज्ञान को दोस्तों जागरूक करना। क्लियर। चलिए एक बार वीडियो को लाइक शेयर तो कर दीजिएगा दोस्तों। अभी तक दोस्तों लाइकों की संख्या बहुत ही कम है दोस्तों, लाइकों की संख्या को बढ़ाइए दोस्तों। और जो लोग दोस्तों अभी तक क्लास में नहीं आ पाए हैं उनको इस वीडियो का लिंक शेयर कर दीजिएगा। आपको जब भी टाइम मिले तब इस वीडियो को जरूर देखिएगा, आपके एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है। अगला है दोस्तों पीएम मित्र योजना। तो इसकी शुरुआत आपकी 6 अक्टूबर 2021 को हुई और भारतीय टेक्सटाइल के स्तर को बढ़ावा देना और इससे जुड़े लोगों की स्थिति को मजबूत करना इस योजना का दोस्तों प्रमुख उद्देश्य रहा है। अगले पॉइंट को चलते हैं। अगला है प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना। दोस्तों प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना, इसकी शुरुआत आपकी दोस्तों 13 अक्टूबर 2021 को, कब? 13 अक्टूबर 2021 को शुरुआत हुई और युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करना इस इस योजना के दोस्तों मुख्य थीम रही है कि युवाओं को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिल सके और इस बेरोजगारी को दोस्तों समाप्त किया जाए। क्लियर? चलिए, उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को हमारे द्वारा कही कि यहाँ तक कि आपको सारी बातें समझ में आ चुकी होगी। अब बात करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट पेज पे, और ये हमारा दोस्तों लास्ट पेज रहेगा। अंतिम सफ़र कर रहे हैं दोस्तों, ये अंतिम दो योजनाएं हैं जिनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं और इसके बाद दोस्तों आपका जो चैप्टर है ये फिनिश हो जाता है और अब की बार हम चैप्टर में प्रवेश करेंगे, वो आप लोगों के लिए क्या चैप्टर रहने वाला है तो वीडियो के लास्ट में बताएंगे। तो वीडियो को दोस्तों शुरू से कंप्लीट जरूर देखिएगा, तभी आपको जाके सारी बातें समझ में आएंगी। अगला है दोस्तों स्वनिधि पीएम योजना, पीएम स्वनिधि योजना, जिसकी शुरुआत दोस्तों हुई थी तेरह अप्रैल 2022 को। कब हुई थी दोस्तों? तेरह अप्रैल, बारह अप्रैल 2022 को स्ट्रीट वेंडर्स को कम ब्याज दर पर आसान शर्तों में काम करने के लिए ऋण उपलब्ध कराना इस योजना की प्रमुख उद्देश्य है कि 12 अप्रैल 2022 को इसकी शुरुआत हुई और स्ट्रीट वेंडर्स को कम ब्याज पर और आसान शर्तों पर काम करने के लिए उसे ऋण उपलब्ध करा सकें। क्लियर? चलिए, तो यहाँ तक कि आपको इस योजना को बिल्कुल सही ढंग से आपको समझ में आ चुका होगा। अगला है दोस्तों आपकी योजना है वो अग्निपथ योजना। तो इसके बारे में आप लोग पहले ही भांति ही जानते हैं, कुछ आप लोगों को बताना तो नहीं है कि अग्निपथ योजना क्या है। तो अग्निपथ योजना आप सभी को पता है, इसकी जो मुख्य थीम यही रखी गई थी कि अग्निपथ योजना में दोस्तों जो युवाओं हैं वो केवल दोस्तों चार वर्ष के लिए सेना में भर्ती होंगे। कितने वर्षों के लिए? केवल दोस्तों चार वर्ष, केवल चार वर्ष के लिए दोस्तों लोग जो हैं सेना में भर्ती होंगे। इसकी शुरुआत आपकी चौदह जून 2022 को कर दी गई थी। चौदह जून 2022 को, जिसको आपको टीओडी बोलते हैं, टूर ऑफ ड्यूटी, जिसकी भर्ती जो आपकी तीन साल से बाद एक साल और बढ़ा दी गई, तो चार साल के दोस्तों सेना युवाओं में अपना सेवा दे सकेंगे। तो ये आपकी अग्नि भर्ती योजना थी, जिसमें आपका चाहे आर्मी हो, चाहे आपका दोस्तों नेवी हो, चाहे आपका एयरफोर्स हो, ये तीनों सेनाएं आपकी दोस्तों अग्निवीर के अंतर्गत ही होगी और इन तीनों के दोस्तों जो जॉब रहेगी वो आपकी चार वर्ष के लिए रहेगी। तो अग्निपथ योजना की जो स्कीम थी वो यही थी जो आपकी तीनों सेनाओं के लिए अवेलेबल है, चाहे वो दोस्तों आपकी इंडियन नेवी हो, चाहे आपकी दोस्तों इंडियन आर्मी हो, चाहे दोस्तों आपका इंडियन एयरफोर्स हो। ये सारों सारी दोस्तों आपकी चारों जो भी सेनाएं हैं उनकी जो भी अग्निपथ योजना है वो दोस्तों आपकी चार साल के लिए निर्धारित रहेंगी। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की सारी बातें बेहद आसान तरीके से और बहुत ही सटीकता से समझ में आ चुकी होंगी, ऐसी मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूँ। यदि वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचाएँ ताकि दोस्तों वो भी इस क्लास में फ़ायदा उठा सके। क्लियर? चलिए, तो आज की जो क्लास है दोस्तों आप लोगों को कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और आज की क्लास में दोस्तों इस गवर्नमेंट स्कीम केंद्र सरकार की जो भी जो भी दोस्तों इस योजनाएं थी, जो भी स्कीम्स थी, उन सभी को दोस्तों हमने बेहद और आसान तरीके से कवर कर लिया है। अब हम पहुंच चुके हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट चैप्टर की ओर। तो ये चैप्टर जो आपका पूरा पूरा दोस्तों फिनिश हो चुका है, पूरा कंप्लीट चैप्टर हो चुका है। अब यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो, आप ये देख रहे हैं पूरा बुक का पीडीएफ। यहाँ से दोस्तों हमने सभी योजनाओं को दोस्तों कवर कर लिया है। अब यहाँ से दोस्तों आपका नया चैप्टर स्टार्ट होता है, जिसमें दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं भारत के राष्ट्रीय उद्यान, पक्षी अभ्यारण्य, टाइगर रिवर्ज, टाइगर रिजर्व समसर साइट एवं जैव मंडल क्षेत्र। भारत के राष्ट्रीय उद्यान हैं, पक्षी अभ्यारण्य हैं, टाइगर रिजर्व हैं और जो भी आपके जैव मंडलीय क्षेत्र हैं उनके बारे में दोस्तों आप लोगों से हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा शानदार रह, रहेगा। जैसे कि आपकी पिछली वीडियो हमेशा से शानदार होती चली आ रही है, ऐसी दोस्तों आपकी परमानेंट बनी रहेंगी। तो अगली वीडियो जब भी आएगी दोस्तों उसमें हम पढ़ेंगे भारत के राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में, पक्षी अभ्यारण्यों के बारे में और टाइगर रिजर्व के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को दोस्तों क्लास कैसी लगी। यदि दोस्तों आप लोगों को क्लास बेहतरीन लगी है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि दोस्तों teaching with anand chauhan का दोस्तों एक ही उद्देश्य है कि वो आपको दोस्तों सफलता के मार्गदर्शन तक वो जल्द ही दोस्तों पहुंचा सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी प्यारे दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।